और उस वक्त हमाँ पर चार बजने शाम के और बड़ी कबर यह आरी है कि विराट कोली के बार कप्तान रोहित शर्मा ने भी सन्यास का एलान कर दिया है टीट्वेंटी से वाकई में आज दो सबसे बड़े दिगज किरारी टीट्वेंटी हो या फिर वन डे हो या टेस्ट मैच इस फॉर्माट से अपने आपको कहा है सन्यास अलविदा दियेंड उनके टीट्वेंटी करियर के लिए उन्होंने इस फैसले को निश्चित तोर पर इस वोल्ड कप से जीते हैं चाहारे ये वोल्ड कप हमारे लिए आखरी टीट्वेंटी टोर्नमेंट होगा और ये बड़ी खबर आ लिए कि रोई चर्मा जिन्होंने लाजवा बल्ले बाजी की उन्होंने 257 रन इस वोल्ड कप में बना है लाजवा बल्ले बाजी उससे भी बहतरीन कपतानी वर्ल्ल चैंपियन बनाया टीम को वर्ल कप जिताया और आज से ढ़ाई साल पहले वो कफ्तान बने थे टीम इंडिया के 2023 तोज़ारतेश में 50 वर्ल कप 50 ओवर्ल कप नहीं जीत पाए थे और इसके रवाद 2022 वर्ल कप नहीं जीत पाए थे लेकिन एशिया कप जीते और अब से करीब तीन मिनिट पहले रोई चर्मा ने कहा है कि अलविदा टीट्वेंटी और टीट्वेंटी में वो नहीं दिखेंगे वाके में जैसा कि फैंस कहा रहे थे विराट कोली रोई चर्मा वी ओल लव यू हम सब आपसे इतना प्यार करते हैं दिश्चे तोर पर बहुत मिस् अगले जनरेशन को इतनी प्रेड़ना और इतनी इंस्पिरेशन दी है कि अगली जनरेशन अगला यूग जो है अगली पीडी जो है वो तैयार है यहां से भारती क्रिकेट को आगे लेकर जाने के लिए उसके बारे में बात करेंगे लेकिन रोई चर्मा जिन्होंने समय उन्होंने क्यला और इतना जबरदास उनका प्रदाशन रहा है कि कही ना कहीं जो है हम बहुत जशन मना सकते हैं उनके एचीवमेंट्स के तो रोई च्रमा ने भी अभी अभी फिलाल तोड़ी देर पहले कहा कि मैं अब टी ट्विंटी और नहीं कहलूंगा तो यह है उ जलान और मेवदादू कि उन्होंने टी ट्विंटी में 169 मैच्चेस कहले जिसमें उन्होंने 151 पारियों में 4231 रन बनाए और जहां तक मेरा क्याल है कि शायद वो हिंदुस्तान के सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्ले बास हैं जी हां और विराट कोली ने 4188 हैं और यहां पर दोनों बड़े दिगच किलारी आज रिटार्मेंट की घोशना कर चुके हैं यहां पर तो इसका मतलब यह है कि 125 मैच्चेस कहलने वाले विराट कोली